नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सभी का हमारे आज की इस नए वीडियो में। ये वीडियो जो है बीएससी स्टूडेंट्स के लिए है, ठीक है। बाकी जो भी हैं दूसरे स्टूडेंट देख रहे हैं वो जा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट के। तो बीएससी बायो से रिलेटेड ये वीडियो है, ठीक है। इसमें सिर्फ उन क्वेश्चंस को रखा गया है जो पिछले साल पूछे गए हैं और ट्रेंडिंग क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो वीडियो तो वैसे सब जितने भी यूनिवर्सिटी एग्जाम्स हैं, चाहे फिर वो इलाहाबाद विश्वविद्यालय का हो या फिर बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का, लखनऊ विश्वविद्यालय का, सबके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्योंकि क्वेश्चन पैटर्न सब कुछ वही है। स्पेशली इलाहाबाद विश्वविद्यालय के लिए बनाया गया है तो मैं उसका पैटर्न आपको बताता हूँ। तो टाइम कितना है आपके पास, टू आवर्स है, मैक्सिमम मार्क्स थ्री हंड्रेड हैं और टोटल क्वेश्चन वन फिफ्टी है and every question carry two marks. Negative marking यहाँ पर नहीं है। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में आपको निगेटिव मार्किंग मिलेगी, इलाहाबाद में कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है। इसलिए टेंशन फ्री होके सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करके ही आने हैं। टाइम मैनेजमेंट का विशेष ध्यान देना है। तो पहला सेक्शन आपका लैंग्वेज और लिटरेचर सेक्शन का होगा। मैंने सब सारे वीडियोस बना दिए हैं, पहले सेक्शन, दूसरे सेक्शन, तीसरे, सब पर वीडियो बना दिया है। आपको प्लेलिस्ट में जाना है और देखना है। तो ट्वेंटी क्वेश्चन होंगे फोर्टी मार्क्स के, ओके। जनरल अवेयरनेस के टेन क्वेश्चन होंगे ट्वेंटी मार्क्स के। साइंस ग्रुप में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, अगर आपका बायो है तो बायो को देना है, मैथ्स है तो मैथ्स देना है। तो इनके फोर्टी फोर्टी क्वेश्चन मिला के वन ट्वेंटी क्वेश्चन टू फिफ्टी मार्क्स के, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन पर आते हैं। पहला क्वेश्चन है, अगर आप नए हैं हमारे चैनल पे, इस चैनल पे philosophy adda पे, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले हर एक वीडियो का notification आपको टाइमली मिल जाया करे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन क्या है, फर्स्ट क्वेश्चन, डाइकॉन्डिक, sorry, dicondylic skull, dicondylic skull along with ten pairs of cranial nerves is found in. दस जोड़ी कपाल नसों के साथ डायडोनिक खोपड़ी में पाया जाता है, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन इसका क्या है, B is the correct option, Amphibia, ठीक है। Next question, question number two, this about class Amphibia is correct. Class Amphibia के बारे में यह सही है, क्या सही है? चारों ऑप्शन को रीड करना है आपको, फिर बताना है क्या सही है। एम्फीबिया के बारे में जो कहा जा रहा है इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है। तो फर्टिलाइजेशन इज इंटरनल, निषेचन आंतरिक होता है, एम्फीबिया में नहीं होता है। Respiration is through gills only, श्वसन केवल गिल्स के माध्यम से होता है, बिल्कुल नहीं होता है। तो थर्ड ऑप्शन क्या है, body is divisible into heads and trunks, शरीर सिर और धड़ में विभाजित हो जाता है, ठीक है। करेक्ट ऑप्शन क्या है आपका, थ्री। तो देखना है करेक्ट ऑप्शन किसमें है, बी वाला देखिए, बी में ओनली थ्री, तो करेक्ट ऑप्शन ये हो गया आपका, ठीक है। Body is divisible into head and trunks.
Next question, question number 3, the molecule act as molecular chaperones to assist the folding of proteins. यह अणु प्रोटीन के तह की सहायता के लिए आणविक चैपरोन संरक्षक के रूप में कार्य करता है। तो कौन सा है वो ऑप्शन? करेक्ट ऑप्शन डी है lipid. Okay, correct option D है lipid. Next question, question number 4, which of these is not a lipid? इनमें से कौन लिपिड नहीं है? तो इसके लिपिड कैसे पहचानेंगे? जब आपको लिपिड की डेफिनेशन पता होगी। लिपिड कहते किसे हैं सबको पता होगा वैसे। और लिपिड इज अ केम, ये केमिकली सब्सटेंस होता है, ठीक है, chemically defined as a substance that is insoluble in water and soluble in alcohol, ether या फिर क्लोरोफॉर्म, ठीक है। वाटर में इनसॉल्यूबल होता है, बाकी जो सॉल्वेंट हैं अल्कोहल हो गया, ईथर हो गया, क्लोरोफॉर्म हो गया, इसमें सॉल्यूबल होता है, ठीक है। तो next question, question number 5, in connective tissue sheaths this is the correct sequence stretching from the outermost to the innermost layer. आपको इसमें बताना है सीक्वेंस, ठीक है, टिश्यू का जो आउटर मोस्ट से इनर मोस्ट लेयर होती है वो बतानी है। संयोजी ऊतक शीथ्स में यह बाहरी से अंतरतम परत तक फैला हुआ सही क्रम है। तो कौन-कौन सा सही है? Epineurium, perineurium and endoneurium. Third option, sorry D option देखिए, epineurium, perineurium and endoneurium. This is the correct sequence of connective tissue sheaths. Okay, next question, question number 6, this is the difference between a nerve and a neuron. Nerve और न्यूरॉन में बेसिक डिफरेंस होता है, आपको पता होना चाहिए। यह एक तंत्रिका और एक न्यूरॉन के बीच का अंतर है। तो चारों ऑप्शन देखना है, फिर बता देना है आपको कि तंत्रिका और न्यूरॉन के बीच डिफरेंस क्या है, अंतर क्या है, कौन सा ऑप्शन सही है। तो पहला ऑप्शन क्या दिया है, consist of different, different number of cell. पहला ही ऑप्शन आपको सही मिल गया, ठीक है। विभिन्न संख्या में कोशिकाएँ होती हैं। न्यूरॉन्स वैसे क्या होता है, neurons are the structural and the functional unit of the nervous system. जैसे आपके बॉडी की जो functional means fundamental unit cell होती है, ठीक वैसे ही नर्वस सिस्टम की जो फंडामेंटल मीन्स फंक्शनल और स्ट्रक्चरल यूनिट होती है वो आपकी न्यूरॉन होती है, ठीक है। और नर्व्स क्या होते हैं, nerves is an enclosed cable like bundles of axons and nerve fibres. Okay, वो पाए कहाँ जाते हैं, found in the peripheral of nervous system. तो करेक्ट ऑप्शन हमारा ए है। Next question, question number 7, the only connective tissue without fibroblast, fibroblast is. Fibroblast के बिना एकमात्र संयोजी ऊतक है, कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The only connective tissue without fibroblast is, fibroblast के बिना एकमात्र संयोजी ऊतक है, कौन सा है वो? आपका करेक्ट ऑप्शन डी है, ब्लड। फाइब्रोब्लास्ट बोलते किसको है? Fibroblast is a type of biological cell होता है that synthesizes the extracellular matrix and collagen. Okay, next question, question number Eight, name the non membrane bound organelle exclusively found only in animal cell. गैर झिल्ली बाध्य अंग का नाम विशेष रूप से केवल पशु कोशिका में पाया जाता है, तो वो क्या है? नॉन मेम्ब्रेन कौन सी है वो? तो C, C is the correct option, centriole. Okay, name the non membrane bound organelle exclusively found only in animal cell, तो सेंट्रियोल है, ह्यूमन सेल में मीन्स प्लांट सेल में नहीं पाई जाती है। Question number next, question number 9, if the centromere, if the centromere is located at the proximity of the end of a chromosome, it is known as. यदि गुणसूत्र एक क्रोमोसोम के अंत की निकटता पर स्थित है तो इसे इस रूप में जाना जाता है। किस रूप में जाना जाता है उसके लिए आपको ऑप्शंस देखने पड़ेंगे, फिर करेक्ट ऑप्शन को टिक करना पड़ेगा। Acrocentric, metacentric and telocentric and sub metacentric. तो करेक्ट ऑप्शन आपका पहला है acrocentric. Okay, next question, question number 10, an example of industrial melanism. Melanism या डार्क स्पॉट से रिलेटेड कुछ है, एक क्रीम भी आती है शायद। An example of industrial melanism is, औद्योगिक मेलानिज्म। मेलानिज्म का मुझे वो हिंदी वर्ड नहीं मिल रहा था इसलिए मैंने उसको लिख दिया। औद्योगिक मेलानिज्म का एक उदाहरण क्या है? तो करेक्ट ऑप्शन डी है, ठीक है, नेचुरल सिलेक्शन, प्राकृतिक चयन। Next question, question number 11, most likely people who perform tough manual work can develop. सबसे अधिक संभावना है जो लोग कठिन मैनुअल काम करते हैं वे विकसित हो जाते हैं। चारों ऑप्शन पहले देखिए फिर आपको पता चलेगा कि क्वेश्चन क्या कह रहा है। Thick epidermis on their palms, उनकी हथेलियों पर मोटी epidermis. Thick sub, subcutaneous fat in their palms, उनकी हथेलियों में मोटी चमड़े के नीचे की चर्बी। ये चारों ऑप्शन देखिए तो क्या कह रहा है क्वेश्चन की जो ज़्यादा काम करते हैं उनके हाथों में क्या हो जाता है, थिक एपिडर्मिस हो जाती है, ठीक है, उनकी हथेलियों पर मोटी एपिडर्मिस आ जाती है। जैसे लड़कियां जो हैं, लड़कियों के हाथ आप देखिए तो बहुत सॉफ्ट सॉफ्ट होते हैं, और जो <laughs> सॉरी, और जो क्या बोलते हैं लड़कों के होते हैं वो सॉफ्ट नहीं होते हैं। करेक्ट ऑप्शन ये है, ठीक है। Next question, question number 12, in Lamarck's view the key of organic evolution is that each progeny. Lamarck के विचार में जैविक विकास की कुंजी यह है कि प्रत्येक संतान क्या क्या है। In Lamarck's view the key of organic evolution is the is that each progeny. तो ऑप्शन रीड करिए आप, करेक्ट ऑप्शन मैं बता देता हूँ। पहला, पहला क्या है, अस्तित्व के लिए संघर्ष दिखाता है, so struggles for existence. Next क्या है, characters acquired by parental generation are inherited, पैतृक पीढ़ी द्वारा अधिग्रहित पात्र विरासत में मिलते हैं। करेक्ट ऑप्शन आपका बी है, according to Lamarck's view. Okay, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर इन सब का पीडीएफ चाहिए तो आप लोगों को व्हाट्सअप करना होगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक नंबर होगा, ठीक है, तो पीडीएफ भी मिल जाएगा, लेकिन पूरा वीडियो देखने के बाद ही करिएगा। Trade name of genetically engineered insulin is, अनुवांशिक रूप से इंजीनियर इंसुलिन का व्यापारिक नाम क्या है? ठीक है, जो मार्केट में मिलता है उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है ह्यूमिलिन। करेक्ट ऑप्शन बी है Humulin. Okay, next question, question number 14, what is the consequence of a change in the genetic diversity? अनुवांशिक विविधता में परिवर्तन का परिणाम क्या है? अनुवांशिक विविधता में परिवर्तन का परिणाम क्या है? तो करेक्ट ऑप्शन आपका ए है, results in loss of biological diversity, जैविक विविधता का नुकसान होता है। ठीक है, करेक्ट ऑप्शन ए है, result in loss of biological diversity. Next question, question number 15 क्या है? Green manures plant are, green manure plants are, हरी खाद के पौधे हैं। ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन सी क्या है? लेगुमिनो, लेगुमिनोस, लेगुमिनोसे। ठीक है, करेक्ट ऑप्शन सी है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 है, this chemical fertilizer is essential for better rhizobial nitrogen fixation. यह रासायनिक उर्वरक बेहतर राइजोबियल नाइट्रोजन निर्धारण के लिए आवश्यक है। तो करेक्ट ऑप्शन क्या है? करेक्ट ऑप्शन आपका डी है, phosphorus. Okay, correct option phosphorus D है इसका। Next question, question number 17, azolla is used as a biofertilizer as it's possesses. Azolla को बायोफर्टिलाइजर के रूप में उपयोग किया जाता है क्योंकि यह पास होता है। क्या होता है उसके पास? करेक्ट ऑप्शन डी है, साइनोबैक्टीरिया। ठीक है, azolla is used as a biofertilizer because it possesses cyanobacteria. Cyanobacteria होने के कारण एजोला को एज ए बायोफर्टिलाइजर यूज किया जाता है। ठीक है, राइजोबियम किसमें पाया जाता है आप लोगों को कमेंट सेक्शन में बताना है। राइजोबियम और ये माइक्रोराइजा किसमें पाया जाता है? ठीक है, क्वेश्चन नंबर 18 क्या है? Indole 3 acetic acid is the most common naturally occurring plant hormone of which class? आपको बताना है किस क्लास में पाया जाता है इंडोल 3 एसिटिक एसिड। तो बी ऑप्शन क्या है? Auxin. Indole 3 acetic acid dash dash वर्ग का सबसे सामान्य रूप से पाया जाने वाला पौधा हार्मोन है, तो ऑक्सिन है वो। ठीक है, करेक्ट ऑप्शन बी है। Next question, question number 19, this hormone is not a growth inhibitor. ये हार्मोन वृद्धि अवरोधक नहीं है। कौन सा है? आई ए ए। इसका पूरा आपको नाम बताना है कमेंट सेक्शन में। I A A, this hormone is not a growth inhibitor. Okay, Next question 20, these are features of higher energy level and shorter wavelengths. ये उच्च ऊर्जा स्तर और कम तरंग दैर्ध्य की विशेषताएं हैं। चारों ऑप्शन पढ़िए फिर पता चलेगा। तो मैं सीधा बता देता हूँ, अवरक्त विकिरण, infrared radiation, alpha radiation, alpha विकिरण, बीटा रेडिएशन, बीटा विकिरण, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन, पैरावैगनी विकिरण। करेक्ट ऑप्शन आपका कौन सा है? Ultraviolet radiation, D is the correct option. Next question, question number 21, normal greenhouse effect is essential for sustenance of life on earth as it has raised the surface temperature of earth by. पृथ्वी पर जीवन के निर्वाह के लिए सामान्य ग्रीन हाउस प्रभाव आवश्यक है क्योंकि इसने पृथ्वी के सतह के तापमान को बढ़ा दिया है। कितना बढ़ाया? 33.33 degree Celsius. Okay, correct option B है। Next question, question number 22, wavelength of infrared radiation is, अवरक्त विकिरणों की तरंग दैर्ध्य है। करेक्ट ऑप्शन बी है लॉन्गर, लंबे समय तक, ठीक है, लंबे समय तक। Next question, question number 23, this cell is the longest in the human body. यह कोशिका मानव शरीर में सबसे लंबी है, तो उस कोशिका का नाम क्या है? नर्व सेल, तंत्रिका कोशिका। Okay, next question, question number 24, this tissue includes the blood tissue. इस ऊतक में रक्त ऊतक शामिल है, तो उस ऊतक का क्या नाम है? कनेक्टिव टिश्यू, संयोजी ऊतक। Okay, next question, question number 25, मैं थोड़ा जल्दी में हूँ। The elastic tissue which connects the cauda epi-, epididymis, epididymis to the scrotal sac is. Elastic ऊतक जो पुच्छीय एपिडिमिस, एपिडिडिमिस को अंडकोश की थैली से जोड़ता है, तो उसका नाम क्या है? ग्यूब्रे, सॉरी प्रोनाउंसिएशन में प्रॉब्लम हो रही है, gubernaculum. Okay, gubernaculum, correct option आपका सी है, ठीक है। Next question, question number 26, by the contraction of spermatic cord the testis of man are not taken to the abdominal cavity due to this structure. शुक्राणु कार्ड के संकुचन से मनुष्य के वृषण को इस संरचना के कारण उदर गुहा में नहीं ले, उदर गुहा में नहीं ले जाया जाता है। क्यों? करेक्ट ऑप्शन आपको देखना है, पढ़ना है, मैं सीधा ऑप्शन पढ़ता हूँ। Attachment of testis by gubernaculum testis to the scrotal sac only, ठीक है, ये हो गया करेक्ट ऑप्शन आपका B. Next question, question number 27 क्या है? The seminiferous tubule, tubules of the testis are lined by the germinal epithelium consisting of. थोड़ा टफ क्वेश्चन है। वृषण के अर्धवृत्ताकार नालिकाएं रोगाणु उपकला द्वारा पंक्तिबद्ध होती हैं, तो बी के उसका करेक्ट ऑप्शन क्या है? B, cells of Sertoli, Sertoli की कोशिकाएं, ठीक है।
Question number 28, layers of cells immediately surrounding the ovum but outside the zona pellucida is called as. डिंब के आसपास तुरंत कोशिकाओं की परत लेकिन जोना पेलुसिडा से बाहर कहा जाता है। इसका हिंदी जो ट्रांसलेशन है वो ठीक नहीं है, ठीक है, इसको आप अपने आप से समझिएगा, इंग्लिश का अच्छे से देख लीजिए। करेक्ट ऑप्शन बी है कोरोना रेडिएटा, ठीक है। Next question 29, corpus luteum, luteum is the source of secretion of. Corpus luteum किस स्राव का स्रोत है? क्या स्रोत है उसका? प्रोजेस्ट्रो, progesterone. Okay, correct option D है। Question number 30, the membrane investing the ovum just outside the membrana granulosa is. झिल्ली ग्रेनुलोसा के ठीक बाहर डिंब का निवेश करने वाली झिल्ली होती है, तो थीका इंटरना। करेक्ट ऑप्शन क्या है आपका? A is the correct option, theca interna. Next question 31, DNA fingerprinting recognises the difference in. DNA fingerprinting में अंतर को पहचानता है, तो कौन पहचानता है? रिपीटेटिव डीएनए, दोहराए जाने वाले डीएनए, ठीक है, करेक्ट ऑप्शन सी है। Question number 32, which of these statement is incorrect with regard to the importance of hydrogen bonding and DNA double helix stability? Hydrogen bonding और डीएनए डबल हेलिक्स स्थिरता के महत्व के संबंध में इनमें से कौन सा कथन गलत है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? D is the correct option, decreases the entropy, entropy घट जाती है। तो ये था आज का वीडियो, कैसा लगा? थोड़ा मैं आज जल्दी में था इसलिए जल्दी जल्दी हो गया। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, ख्याल रखिए अपना। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, नंबर है वहाँ पे मैसेज कर सकते हैं। और फिर ख्याल रखिए अपना, वीडियो अपने फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिए ताकि वो भी आपके साथ कैंपस में आए पढ़ने के लिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।